नमस्कार दोस्तों, ये टाटा झीप है। इसमें कस्टमर का कहना है कि इसका स्पीडोमीटर वर्क नहीं कर रहा। तो देखते हैं अभी इसका इग्निशन स्विच ऑन किया मैंने। अभी इसका कस्टमर में सब इंडिकेशन लाइट वगैरह इसमें दिखा रहा है। फिर एक बार ऑन ऑन करके देखते इसको अभी रन करके इसका टेस्टिंग करेंगे। ये देखो अभी गाड़ी फुल स्पीड में है, फिर भी स्पीडोमीटर इसका बिल्कुल वर्क नहीं कर रहा। देखते हैं इसमें स्टेप बाय स्टेप इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है। ज़्यादा करके इसका स्पीडोमीटर सेंसर लगा हुआ रहता है गियर बॉक्स में, तीन वायर का ये सेंसर रहता है। इसको इसका वोल्टेज वगैरह कैसे चेक करने का इस वीडियो में देखेंगे। वीडियो पूरे ध्यान से देखें। सेंसर चेक करने के लिए मैं एक अलग सा वीडियो बनाऊंगा, मगर आज इसका जो प्रॉब्लम है ये क्या है, इसका वोल्टेज वगैरह आ रहा है कि नहीं, इस पर सेंसर फॉल्ट है क्या वो भी देखेंगे। तो इसमें नीडल पिन से इसका ऊपर का कपलर लॉक खोल के इसको सॉकेट कपलर निकालना चाहिए। उस पर नंबर लिखा हुआ रहता है एक, एक, दो और तीन। एक में एक नंबर में इसका सिग्नल वायर है, दो में पॉजिटिव सप्लाई रहता है इसमें, और तीन नंबर इसका ग्राउंड रहता है। तो इसका अभी आपको वोल्टेज इसका कैसे टेस्ट करने का ये दिखा रहा हूँ मैं। इसका पहले अपन इसका निगेटिव चेक करेंगे, इसके परफेक्टली ग्राउंड इसमें कपलर में आ रहा है कि नहीं। तो इसके लिए मैं बैटरी का multimeter का पॉजिटिव कॉर्ड लगाया हुआ है और इसमें निगेटिव कॉर्ड इस पर लगा रहा हूँ। ये देखो इसका बारह पॉइंट सत्तावन के करीबन इसका वोल्टेज दिखा रहा है, यानी इसका ग्राउंड परफेक्टली आ रहा है। इसको स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही चेक करना चाहिए। Multimeter से आसान तरीके से आपको दिखाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। अभी इसका इसमें एक पॉजिटिव सप्लाई आना चाहिए, करीबन छः वोल्ट के नौ वोल्ट के करीबन इसमें वोल्टेज आना चाहिए। और एक इसका दो नंबर पिन पे इसका छः वोल्ट के और नौ वोल्ट के बराबर इसका करीबन वोल्टेज दिखाना चाहिए। और ये, ये देखो इसका रेफरेंस वोल्टेज है। ये जो सिग्नल का वायर रहता है कस्टमर में जाने वाला, इस पर दो पॉइंट सतहत्तर वोल्टेज इसमें दिखा रहा है, यानी इसका सिग्नल का वायर परफेक्टली है, मगर पॉजिटिव सप्लाई बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो देखते हैं इसका वायर वगैरह इसका पॉजिटिव सप्लाई क्यों नहीं आ रहा है, देखेंगे।
ज़्यादा करके इस इंजन में, इस गाड़ी में वाइब्रेशन, इंजन का वाइब्रेशन ज़्यादा रहता है, इसलिए वायरिंग कटिंग वगैरह ज़्यादा होता है। तो ये देखो इसका, ये देखो ये वायर पूरा इसका कटा हुआ है। तो इसको स्टेप बाय स्टेप इसका वायरिंग वोल्टेज वगैरह इसके चेक करेंगे। इसका लूम वगैरह ज़्यादा वायरिंग वाइब्रेशन की वजह से ज़्यादा कट हो, कट हो जाता है। तो ये मैंने अभी इसका कपलर वगैरह, इसका क्लैम्प वगैरह खोल के इसको अच्छे तरह से इसका वायरिंग वगैरह अपन टेपिंग वगैरह इसको वायर जॉइंट मार के टेपिंग वगैरह कर देंगे। तीन कलर का ग्रे कलर का ग्राउंड रहता है और गुलाबी कलर में काला पट्टा है, उसमें पॉजिटिव रहता है और पीले पे लाल पट्टा इसका सिग्नल वायर रहता है। ये देखो ये पूरा वायरिंग इसका कटा हुआ है, निकला है। तो इसको अच्छे तरह से इसको अभी वायरिंग वगैरह इसमें कर देंगे। तीन ही वायर पे इसका सेंसर काम करता है। इसको अच्छे तरह से इसका वायरिंग में टेपिंग वगैरह कर दूंगा। ये मैंने अभी पूरा इसका सॉकेट वगैरह इसमें परफेक्टली टेपिंग वगैरह कर दिया है, वायर वगैरह मैंने जॉइन मार दिया हुआ है। इसको अभी इसका पॉजिटिव सप्लाई चेक करेंगे। इसका ग्राउंड वगैरह अपन ने पहली बार भी चेक किया हुआ है। वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको इसमें शॉर्ट में इसका पॉजिटिव सप्लाई इसमें आ रहा है कि नहीं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। मैं चेसी को इसका multimeter का चेसी में ही ग्राउंड देने वाला हूँ, क्योंकि गाड़ी में पूरा पूरा बॉडी अर्थ रहता है बैटरी का। तो उसको मैं इसी कपलर में भी ग्राउंड आया हुआ है। ये देखो इसका आठ पॉइंट सत्तर के बराबर करीबन इसका वोल्टेज इसमें दिखाया है, यानी इसका पॉजिटिव सप्लाई अभी परफेक्टली आ रहा है। तो इसको अच्छे तरह से मैं कपलर इसको अच्छे तरह से लगाना चाहिए, क्योंकि इसका सेंसर के अंदर इसमें बारीक बारीक सा पिन रहता है। इसको हल्के हाथ से इसको प्रेस करेंगे और प्लायर प्लायर से मैं इसको इसका लॉक परफेक्टली फिटिंग कर दूंगा, क्योंकि इसके अंदर रबर का कॉलर दिया हुआ रहता है, तो ये परफेक्टली अभी फिटिंग हो गया है। तो इसका अभी टेस्टिंग करेंगे।
ये देखो रन हो गया है। ये देखो स्पीडोमीटर इसका वर्क पूरे तरह से अच्छे तरह से करने लगा है। ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। इसी तरह से इसका वोल्टेज वगैरह चेक करने का रहता है। सेंसर के लिए मैं अलग सा वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, वो सेंसर परफेक्टली कैसे चेक करने का। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।